छत्तीसगढ़ की राजधानी Raipur में एक बार फिर पीलिया ने दस्तक दी है। साल 2018 के शुरुआती दौर में भी पीलिया ने अपना कहर बरपाया है। अब जाते जाते भी ये साल राजधानी को पीलिया की चपेट में ले रहा है। Raipur के फाफाडीह इलाके के साहूपारा में पीलिया की चपेट में तकरीबन दर्जन भर परिवार आए हैं। वहीं नगर निगम और स्वास्थ्य विभाग ने स्वास्थ्य शिविर लगाया है।
Raipur के साहूपारा में लगभग तीन दिन से लोग पीलिया रोग से परेशान हैं। साहूपारा में स्वास्थ्य शिविर लगाया गया। पीलिया से पीड़ित मरीजों से बात की तो सबका उत्तर एक ही था। पीड़ित ने कहा कि 10 दिन से मैं पीलिया प्रकोप से पीड़ित हूं। वहीं निगम और पार्षद की बड़ी लापरवाही बताई गई। यहाँ पानी में गंदगी, नाली जाम जैसा हाल रहता है। कई बार निगम और पार्षद से शिकायत की पर कुछ भी फर्क नहीं पड़ा। पीड़िता ने कहा कि साहूपारा में लगातार लोग पीलिया से पीड़ित हैं। बहुत गंदा पानी आ रहा है जिससे पीलिया हुआ। जब सरकारी रिपोर्ट में लगभग बावन लोगों का पॉजिटिव रिपोर्ट आया, जिसमें 18 से 20 लोग काफी गंभीर हैं।
यहाँ समस्या ये है कि हम लोगों ने बस्ती वाले को कई बार ले जाके यहाँ पर मौके में महापौर जी को भी यहाँ पाइपलाइन के लिए दिया था। आज लगभग तीस साल से ऊपर होगा यहाँ पाइप पानी का बहुत समस्या है, लेकिन यहाँ के पार्षद जी भी ध्यान नहीं दे रहे हैं और यहाँ के महापौर को भी विज्ञापन दिए, वो भी ध्यान नहीं दे रहे हैं। यहाँ का समस्या पानी का दूर नहीं हो रहा है। आज पीलिया का बीमारी फैला है तो पार्षद इतना बार दौड़ दौड़ के आ रहे हैं कि उसका कोई गिनती नहीं है। जो पाइप आज भी सड़े स्थिति में है, आज वही पाइप को फिर वो मतलब लगा दिया गया है और पाइपलाइन नहीं बदला जा रहा है। कहीं ना कहीं आज जब यहाँ दो चार मौत होगा तब यहाँ उद्धार होगा इस वार्ड।
बहुत ही गंदा पानी सप्लाई हो रहा है पिछले छः सात महीनों से, मगर अभी विगत दो महीनों से बहुत ही ज़्यादा गंदा पानी सप्लाई हो रहा है और उसी गंदे पानी की वजह से पीलिया बहुत भीषण रूप से फैल रहा है। फाफाडीह साहूपारा वार्ड क्रमांक बाईस में बावन लोगों का, फिफ्टी टू लोगों का पॉजिटिव आया है पीलिया का, और उसमें से कम से कम अट्ठारह से बीस लोग एकदम गंभीर है, जिसमें से एक मैं भी था गंभीर, मगर अभी मेरी स्थिति ठीक है। लगातार शिविर यहाँ पर लग रहा है डॉक्टरों का और इलाज और दवाई लगातार मिल रही है। तो पीलिया फैलने का एकमात्र और सबसे बड़ा कारण ये है कि यहाँ पर गंदा पानी सप्लाई हो रहा है। लेकिन यहाँ पे बड़े बुजुर्ग बता रहे हैं कि पिछले चालीस पैंतालीस सालों से यहाँ पे पाइपलाइन चेंज नहीं हुआ है, जो कि बीच बीच से कहीं कहीं से फट चुका है पाइपलाइन पूरे तरीके से।
पीने का पानी से बदबू भी बहुत आ रहा है अभी। निगम में तो शिकायत किए थे, महापौर से शिकायत किए थे और यहाँ के पार्षद है विट्ठल भाई पटेल, उससे भी शिकायत किए थे, लेकिन ऐसा कुछ भी आश्वासन दे के मतलब उनको भगा दिया जाता है, कुछ भी नहीं करते लोग। हमारे घर से करीबन चार लोग हैं और पूरे मोहल्ले में देखा जाए तो कम से कम बीस बीस से पच्चीस लोगों को पीलिया हुआ है।
पीलिया एक ऐसी बीमारी है जिससे उभरने में काफी समय लगता है। मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग अधिकारी डॉक्टर के एस सोंडिले ने कहा कि फाफाडीह के साहूपारा में पीलिया फैलने की खबर हम तक जैसे ही आई, हम लोगों ने वहां स्वास्थ्य शिविर लगाया। वहीं बोले कि इससे बचने के लिए लोगों को स्वच्छ खान पान पर ध्यान देना चाहिए। वहीं शिविर में लोगों को दवाई भी दी जा रही है, लोगों को बचाव के सुझाव भी बताए जा रहे हैं।
हाँ, देखिए, ये फाफाडीह के साहूपारा में जो है विगत तीन दिनों से हमारी सूचना का बाद में स्वास्थ्य शिविर लगा हुआ है और जो संभावित मरीज हैं उनका ब्लड सैंपल ले रहे हैं। घरों में हमारे कार्यकर्ताओं के द्वारा घर घर जा रहे हैं जा रहे हैं, लोगों को बता रहे हैं कैसे बचना है, बचाव का प्रचार भी कर रहे हैं। हम लोग प्रचार प्रसार भी कर रहे हैं, पोस्टर पॉम्पलेट के द्वारा भी और रिक्शा से भी लोगों को बता रहे हैं और वहाँ पे उपचार भी कर रहे हैं। देखिए, इस तरह से जो भी फैलता है वो खान और पान से ही फैलता है, तो ये दो कारण मोस्टली होते हैं। हाँ, पानी में भी अगर कुछ, मैंने बोला ना, खान और पान में भी अगर कोई दूषित होगा तो उससे भी होता है।
राजधानी Raipur पीलिया का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा। आपको बता दें कि नगर निगम और स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साहूपारा में शिविर लगाया गया, जिसमें इलाके के लोगों का जांच किया जा रहा है। वैसे यह घटना एक प्रशासनिक दावों की पोल खोलती है। राजधानी में गंदे पानी की सप्लाई बहुत ही गंभीर मसला है। जब पीलिया हुआ तब नगर निगम ने इलाके में पाइपलाइन बदलने का काम शुरू किया। इससे यही कह सकते हैं कि अब तक निगम गहरी नींद में सो रहा था। देश टीवी के लिए कैमरामैन एस गणेश के साथ रीचा सहाय की रिपोर्ट।
ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। न्यूली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। Desh TV, we report, you decide.